सोचो आपको घर बैठे बिना कुछ किए लाखों रुपए की लॉटरी लग जाए और आपने उन पैसों से अपनी और अपने परिवार की जिंदगी बदलने के सपने भी देख लिए हों, लेकिन तभी लॉटरी देने वाली कंपनी इसे एक ग्लिच बताकर रुपए देने से इनकार कर दे। उस वक्त आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी? आपको जानकर हैरानी होगी कि आज से करीब 30 साल पहले ऐसा किसी एक इंसान के साथ नहीं बल्कि एक ही टाइम पर 8 लाख लोगों के साथ हुआ था और इस मामले में 5 लोगों की जान भी जा चुकी है। हुआ यह कि फरवरी उन्नीस सौ बानवे में पेप्सिको ने फिलीपींस के अंदर एक प्रमोशनल कॉन्टेस्ट रन किया, जिसे आज नंबर फीवर और 349 इंसिडेंट के नाम से जाना जाता है। पेप्सी ने यह कॉन्टेस्ट रन किया ताकि उसकी सेल बढ़ सके, जिसमें विनिंग नंबर हर रोज टीवी पर अनाउंस होता था। इस कॉन्टेस्ट के विनर्स को चार डॉलर से लेकर चालीस हजार डॉलर तक का विनिंग प्राइस देने की बात की गई थी, जिसके चलते फिलीपींस में ये कॉन्टेस्ट बहुत तेजी से पॉपुलर होने लगा। लेकिन फिर एक रात ऐसी आई जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया और ये प्रमोशनल कॉन्टेस्ट पेप्सिको कंपनी की हिस्ट्री पर हमेशा के लिए एक दाग बनकर रह गया। दोस्तों, उस रात का विनिंग नंबर 349 था, जिसे ना तो पेप्सिको खुद भूला और ना ही फिलीपींस के लोग इसको कभी भूल सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर फरवरी उन्नीस सौ बानवे की उस रात को ऐसा क्या हुआ था कि फिलीपींस के लोग सड़कों पर उतर आए और इस 349 नंबर के पीछे क्या राज छुपा हुआ है। दोस्तों, सबसे पहले हम इस कंपनी के इतिहास को समझते हैं। पेप्सिको की शुरुआत आज से 124 साल पहले अठारह सौ अट्ठानवे के दौरान हुई थी, जहां अमेरिका के नॉर्थ कैरोलिना में रहने वाले फार्मासिस्ट कैलेब ब्रैडमैन ने एक कार्बोनेटेड ड्रिंक के बेसिस पर इस कंपनी का फाउंडेशन रखा था। इसके बाद कंपनी को 1900 के दशक में ट्रेडमार्क किया गया और ये पेप्सी कोला के नाम से पॉपुलर हो गई। दोस्तों, ये कंपनी शुरुआत के कुछ साल तक काफी प्रॉफिटेबल रही, लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की वजह से शुगर मार्केट काफी वोलेटाइल हो गई, जिसका असर कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ पर पड़ने लगा। हालत इतनी खराब हो गई कि 1923 में कैलेब ब्रैडहम ने बैंक्रप्सी डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद 1931 में इसकी ऑनरशिप लॉफ्ट इंक नाम की एक कंपनी के हाथ में आ गई। दोस्तों, लॉफ्ट इंक उस समय अमेरिका का लीडिंग कैंडी मैन्युफैक्चरर था, जिसके देश भर में 115 से भी ज्यादा स्टोर्स थे। इसके चेयरमैन चार्ल्स गुथ ने कंपनी के रिसोर्सेज का फायदा उठाकर पेप्सी की रेसिपी में कुछ बदलाव किए और अपने 115 स्टोर्स पर उन्होंने कोका कोला को पेप्सी से रिप्लेस कर दिया। और दोस्तों, इस तरह पेप्सी की गाड़ी वापस पटरी पर लौट गई। इसके बाद अर्ली सिक्सटीज में पेप्सी ने माउंटेन ड्यू को खरीदा और अपनी पहली डाइट पेप्सी लॉन्च की। साथ ही 1965 में पेप्सी कोला को फ्रिटोले नाम की एक कंपनी के साथ मर्ज कर दिया गया। आपको बता दें कि इस मर्जर के बाद ही कंपनी का नया नाम पेप्सिको रखा गया था। अब आज की अगर बात करें तो ये कंपनी अलग-अलग तरह के पैकेज्ड फूड्स जैसे fruit juice, coffee, soft drink, chips और बॉटल्ड वाटर जैसे प्रोडक्ट सेल करती है। और अभी हाल ही में पेप्सी ने प्रोबायोटिक प्रोडक्ट्स बनाने भी स्टार्ट कर दिए हैं। कुल मिलाकर देखें तो इस टाइम पेप्सिको के अंडर दुनिया भर के 23 कंपनीज वर्क कर रही हैं और फिलहाल ये कंपनी 200 से ज़्यादा देशों में फैली हुई है। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पेप्सिको खुद में कितनी बड़ी कंपनी है। उम्मीद है ये सब जानने के बाद आपको पेप्सिको की हिस्ट्री और इसके साइज का अंदाजा लग गया होगा। अब बात करते हैं पेप्सिको के उस कंट्रोवर्शियल कॉन्टेस्ट की जिसे इतिहास कभी भुला नहीं पाएगा। दोस्तों, उन्नीस में पेप्सी ने फिलीपींस के अंदर एक कॉन्टेस्ट निकाला जिसमें विनर्स को चालीस हजार डॉलर्स तक के प्राइजेस दिए जाने थे, जो आज के समय पचासी हजार डॉलर तक के बराबर होते हैं। इस कॉन्टेस्ट के एग्जीबिशन के लिए कंपनी ने Pepsi, seven up, Mountain Dew और मिरिंडा के बॉटल कैप्स के अंदर एक से लेकर 999 तक के नंबर्स को प्रिंट किया था, जहां इसमें कुछ लकी नंबर्स को ही प्राइस के लिए रिडीम किया जा सकता था। ये प्रमोशनल स्टंट शुरुआत में काफी सक्सेसफुल रहा, जहां एक महीने के अंदर ही पेप्सी की सेल्स 10 मिलियन डॉलर से बढ़कर 24 मिलियन डॉलर हो गई एंड पेप्सी का मार्केट शेयर भी 19.4% से बढ़कर 24.9% हो गया। ये कॉन्टेस्ट फरवरी में शुरू हुआ और मई तक कंपनी इक्यावन हजार प्राइजेस बांट चुकी थी। यही वजह थी कि फिलीपींस के लोगों को ये कॉन्टेस्ट बहुत पसंद आ रहा था। हर रात टीवी पर विनर्स का अनाउंसमेंट होता था, जिसका पूरे फिलीपींस के लोगों को बेसब्री से इंतजार रहता था। अब क्योंकि कंपनी को इस प्रमोशनल स्टंट से काफी फायदा हो रहा था, इसलिए उन्होंने इसे पांच हफ्तों तक और आगे बढ़ाने का फैसला कर लिया। लेकिन शायद कंपनी को ये अंदाजा ही नहीं था कि उनका ये फैसला उन पर ही कितना भारी पड़ जाएगा। दरअसल दोस्तों, ये बात है 25 मई की, जब पेप्सिको ने उस दिन के सबसे बड़े प्राइस के लिए लकी नंबर 349 की अनाउंसमेंट करी। अब पेप्सिको के अकॉर्डिंग उस दिन 349 नंबर के सिर्फ दो ही बॉटल्स डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे। लेकिन यहाँ गलती ये हुई कि जब कॉन्टेस्ट को आगे बढ़ाया जा रहा था तो उसी टाइम पेप्सी ने 349 नंबर के 8 लाख बॉटल पहले ही मार्केट में उतार दी थी, और क्योंकि ये पेप्सी की रेगुलर बॉटल्स थी तो ऐसे में इनके ढक्कन पर कोई सिक्योरिटी कोड नहीं होता था। वहीं दूसरी तरफ उस टाइम फिलीपींस में काफी गरीबी थी, इसलिए जब लोगों ने उस रात टीवी पर सबसे बड़े प्राइस के रूप में 349 नंबर को देखा तो उनकी आंखें चमक गई, क्योंकि प्राइस मनी इतना बड़ा था कि उससे किसी के भी जिंदगी बदल सकती थी। बस फिर क्या था, जिन लोगों के पास 349 नंबर का बॉटल कैप मौजूद था वो नेक्स्ट डे अपने प्राइस का दावा करने पेप्सी के बॉटलिंग प्लांट पे पहुंचने लगे। यानी सिचुएशन ये हो गई थी कि अगर सभी लोगों को प्राइस मनी दिया जाता तो कंपनी को 32 बिलियन डॉलर का नुकसान उठाना पड़ता। अब जाहिर सी बात है कि कोई भी कंपनी खुद को इस लॉस से बचाना चाहेगी, इसलिए पेप्सी ने स्टेटमेंट दिया कि जिन बॉटल्स पर सिक्योरिटी कोड नहीं है वो नंबर प्राइस के हकदार नहीं होंगे। अब दोस्तों, इस स्टेटमेंट से कुछ लोग तो मान गए, लेकिन ज़्यादातर लोग अपने प्राइस की मांग करते रहे। उनसे पीछा छुड़ाने के लिए पेप्सी ने नेक्स्ट मॉर्निंग न्यूज़पेपर में यह खबर छपवा दी कि विनिंग नंबर 349 नहीं बल्कि 134 था। मगर ऐसा करने पर सिचुएशन सुधरने के बजाय उल्टा और ज़्यादा बिगड़ गई। अब दोस्तों, कंपनी अपनी गलती की वजह से सिर्फ गुडविल के खातिर सभी विनर्स को 18-18 डॉलर देने का वादा किया, जहां पेप्सी के इस फैसले को 4,86,000 लोगों ने एक्सेप्ट भी कर लिया, लेकिन बहुत सारे लोगों ने इस ऑफर को भी रिजेक्ट कर दिया। इन लोगों ने 349 अलायंस के नाम से एक कंज्यूमर ग्रुप बनाया और पेप्सी के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करना स्टार्ट कर दिया। साथ ही ग्रुप में शामिल लोगों ने प्रोटेस्ट भी किया और पेप्सी व फिलीपींस गवर्नमेंट के ऑफिसेस के बाहर रैलियां निकाली। अब दोस्तों, वैसे तो ये प्रोटेस्ट काफी पीसफुल था, लेकिन 13 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे के दिन ये प्रोटेस्ट अचानक से वायलेंट हो गया। शुरुआत में लोगों ने पेप्सी के ट्रकों पर पथराव किया, लेकिन जब इससे भी बात नहीं बनी तो उन्होंने ट्रकों को जलाना शुरू कर दिया। इसी दौरान रेबल्स ने जब पेप्सिको के एक ट्रक को बम से उड़ाने की कोशिश की तो उसमें एक टीचर और पाँच साल के बच्चे की मौत हो गई। केवल यही नहीं, इन रेबल्स ने पेप्सी के गोदाम में भी ग्रेनाइट फेंका, जिससे वहां काम कर रहे तीन मजदूरों को अपनी जान गंवानी पड़ी। इस मामले में एक और बड़ा खुलासा तब हुआ जब फिलीपींस के नेशनल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने बम ब्लास्ट करने के लिए तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। इन लोगों से जब पूछताछ की गई तो उनमें से एक ने यह दावा किया कि पेप्सिको ने खुद उन्हें हमला करने के लिए पैसे दिए थे ताकि जो लोग पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको फंसाया जा सके। ये न्यूज़ नेक्स्ट डे आग की तरह फैल गई, लेकिन इस मामले पर पेप्सिको की तरफ से ये सफाई दी गई कि ये सब उनके कॉम्पिटिटर्स कर रहे हैं ताकि इस प्रोटेस्ट का फायदा उठाकर मार्केट में पेप्सी का नाम और खराब कर दिया जाए। लेकिन दोस्तों, पेप्सिको के इस सफाई का कोई खास फायदा नहीं हुआ, क्योंकि अब तक कंपनी के खिलाफ करीब बाईस हजार लोग धोखाधड़ी जैसे कई अलग-अलग क्रिमिनल चार्जेस फाइल कर चुके थे और कॉन्टेस्ट की शर्तों का वायलेशन होने पर जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में कंपनी पर छह हजार डॉलर का जुर्माना लगाया गया। इसके अलावा जिन लोगों ने कंपनी पर मोरल डैमेजेस का केस फाइल किया था, कोर्ट के ऑर्डर पर उन सभी को जून उन्नीस सौ छियानवे में कंपनी की तरफ से तीन सौ अस्सी डॉलर की रकम दी गई। इसके बाद दोस्तों साल दो हज़ार एक में ये केस फिर से लाइमलाइट में आ गया। दरअसल हुआ ये कि तीन लोग तीन सौ अस्सी डॉलर की रकम से भी सेटिस्फाइड नहीं थे और उन्होंने अदालत में ये प्राइस बढ़ाने की अपील कर दी। अब क्योंकि कंपनी इस मामले को और ज़्यादा नहीं खींचना चाहती थी, इसलिए वो इन तीनों को पाँच सौ सत्तर डॉलर और उनके वकीलों को फीस देने के लिए राजी हो गई। दोस्तों देखा जाए तो 349 को विनर बनाने की गलती सिर्फ पेप्सिको की नहीं थी, ये गलती हुई थी मैक्सिको की एक प्रिंटिंग एजेंसी से, जिसे पेप्सी ने बॉटल के कैप को प्रिंट करने का कॉन्ट्रैक्ट दिया था। लेकिन गलती से 349 नंबर को इस एजेंसी ने 8 लाख बॉटल कैप्स पर प्रिंट कर दिया और क्योंकि इस एजेंसी को पेप्सिको ने ही हायर किया था तो इस गलती का जुर्माना भी पेप्सिको को ही भरना पड़ा। अब आगे इस मामले में कोई कंट्रोवर्सी ना हो, इसके लिए साल 2006 में पेप्सिको ने फिलीपींस सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी और सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि पेप्सिको अब 349 या किसी भी दूसरे नंबर के लिए कोई भरपाई करने के लिए जिम्मेदार नहीं होगी। साथ ही अब आगे से इस पर कोई भी सुनवाई नहीं की जाएगी। दोस्तों पेप्सी के इस कॉन्टेस्ट को आज भी फिलीपींस के बहुत सारे लोग एक स्कैम मानते हैं। इसी तरह दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि एप्पल दुनिया को कैसे बेवकूफ़ बना रहा है तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। बाकी आज के लिए बस इतना ही।